महिलाओं में बांझपन के कई कारण हो सकते हैं। उनमें से एक कारण है एन ओव्यूलेशन, अर्थात एक का ओवेरियन फॉलिकल से रिलीज न हो पाना। और यदि एक ही रिलीज नहीं होगा तो न कोई फर्टिलाइजेशन होगी, न ही कोई प्रेगनेंसी ठहरेगी। इस एक को फॉलिकल से रिलीज कराने के लिए या टेक्निकल भाषा में कहें तो ओव्यूलेशन इंडक्शन के लिए उपलब्ध अनेकों दवाइयों में से एक दवाई है letrozole. वास्तव में इस letrozole की खोज सर्वप्रथम ब्रेस्ट कैंसर के इलाज के लिए किया गया था और आज भी इनका उपयोग ब्रेस्ट कैंसर के इलाज में भी होता है। लेकिन ओव्यूलेशन इंडक्शन के लिए इनके उपयोग की स्वीकृति इंडिया में सी डी एस ओ द्वारा दो हज़ार सात में दी गई। आइए जानते हैं विस्तार में कि एक एंटी कैंसर ड्रग यानी letrozole infertility में कैसे काम करता है। इनके अलावे इनके दुष्प्रभावों और सेफर अल्टरनेटिव अर्थात इनसे भी अच्छी और अधिक कारगर दवाई के बारे में जानेंगे। Letrozole के mechanism of action को अच्छी तरह से समझने के लिए ओव्यूलेशन के प्रोसेस को समझना जरूरी है। एक स्वस्थ महिला में मासिक धर्म के चौदहवें दिन में मैच्योर फॉलिकल से एग रिलीज होता है, या मेडिकल भाषा में कहें तो ओव्यूलेशन होता है। यह ओव्यूलेशन ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन के सर्ज यानी इनके सांद्रता में अचानक काफी वृद्धि के कारण होता है। एल एच सर्ज एस्ट्रोजन हार्मोन के सांद्रता में वृद्धि के कारण होता है। एस्ट्रोजन हार्मोन के सांद्रता में वृद्धि फॉलिकल के मैच्योरेशन के कारण होता है, अर्थात ज्यों-ज्यों ओवेरियन फॉलिकल मैच्योर होता जाता है त्यों-त्यों फॉलिकल द्वारा एस्ट्रोजन हार्मोन का निर्माण बढ़ता जाता है और यही high level of estrogen hormone hypothalamus pituitary axis को पॉजिटिव फीडबैक द्वारा उत्तेजित करता है, जिससे जी एन आर एच और एल एच का सिक्रेशन बढ़ जाता है। यह G N R H, F S H तथा एल एच के सिक्रेशन को बढ़ा देता है और अंततः एल एच सर्ज होता है। यानी इंडोक्राइनोलॉजी की दृष्टिकोण से देखा जाए तो हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी एक्सिस का स्टिमुलेशन होना ही ओव्यूलेशन का कारण है। अब जानना यह है कि letrozole जो कैंसर के इलाज में उपयोग होता है, हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी एक्सिस को किस तरह स्टिमुलेट करता है। Letrozole वास्तव में एक एंटी एस्ट्रोजन ड्रग है जो एस्ट्रोजन के सिंथेसिस को रोकता है, यानी यदि प्री मेनोपॉजल इनफर्टाइल महिला में मेंस्ट्रुअल साइकिल के अर्ली फेज में दिया जाए तो टेम्पोररीली ब्लड एस्ट्रोजन लेवल घट जाता है। यह decreased estrogen level negative feedback द्वारा हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी एक्सिस को स्टिमुलेट करता है, जिसके कारण एल एच सर्ज होता है और परिणाम स्वरूप ओव्यूलेशन होता है। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि ओव्यूलेशन इंडक्शन के लिए letrozole को पीरियड के अर्ली फेज में ही देना होता है, इसलिए इनका डोज डे थ्री से डे सेवन ही होता है। दूसरी बात यह है कि letrozole प्री मेनोपॉजल महिला तथा पोस्ट मेनोपॉजल महिला में अलग अलग परिणाम दिखलाता है, यानी प्री मेनोपॉजल महिला में ओव्यूलेशन इंडक्शन के लिए तथा पोस्ट मेनोपॉजल महिला में ब्रेस्ट कैंसर के इलाज के लिए उपयोग होता है। letrozole मेडिकल स्टोर में दो पॉइंट पाँच और पाँच मिलीग्राम स्ट्रेंथ में तथा विभिन्न ब्रांड के नाम से उपलब्ध है, जैसे FEMARA, LETROZ, LETOVAL, FERTOLET, FEMPRO, STIMUFOL, ONCOLET इत्यादि।
क्योंकि letrozole एस्ट्रोजन लेवल को घटा देता है, इसीलिए डिक्रीज्ड एस्ट्रोजन लेवल के कारण दिखने वाला सिम्टम letrozole का साइड इफेक्ट है, जैसे हॉट फ्लशेस, हेयर लॉस और thinning of hair, decreased bone mineral density या ब्लड में कोलेस्ट्रॉल लेवल का बढ़ जाना, वेजाइनल ब्लीडिंग। इनके अलावे जॉइंट पेन, नौसिया, डिस्पेप्सिया या डायरिया भी इनका साइड इफेक्ट हो सकता है। लेकिन ओव्यूलेशन इंडक्शन के लिए चूंकि पांच ही दिन लेना होता है, इसीलिए इस तरह के केस में साधारणतः कोई दुष्प्रभाव देखने को नहीं मिलता है। लेकिन वैसे रोगी जो लंबे समय से letrozole ले रहा हो, जैसे पोस्ट मेनोपॉजल ब्रेस्ट कैंसर रोगी में कई साइड इफेक्ट्स दिखने को मिलते हैं। अब भी बहुत कुछ है बाकी letrozole के बारे में जानने को, जैसे क्या letrozole लेने से बर्थ डिफेक्ट होता है, क्या letrozole लेने से ट्विंस के होने का चांस बढ़ जाता है, किस तरह की महिला को letrozole नहीं लेना चाहिए, क्या letrozole लेने से वेट गेन होता है, और सबसे महत्वपूर्ण बात, यदि letrozole से इनफर्टिलिटी के ट्रीटमेंट में सफलता नहीं मिलता हो तो इनसे भी अधिक कारगर दवाई कौन है। इन्हीं तरह के ढेरों सारे सवालों और जवाब या letrozole की संपूर्ण जानकारी इस पुस्तिका में दी गई है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप चाहें तो डाउनलोड कर पढ़ सकते हैं। Thank you for watching the video. फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में।